जबलपुर के कोतवाली थाने में एक ब्यूटीशियन के खिलाफ शिकायत दर्च कराई गई है जिसके बाद पुलिस उस ब्यूटीशियन की तलाश में जुट गई है मामला दरसल यू है कि कोतवाली थाना अंतरगत मोनिका ब्यूटी पार्लर चलाने वाली मोनिका पाठक ने 3 दिसंबर को एक लड़की का ब्राइडल मेकप करने का वादा किया था और 3500 रुपए भी ले लिये थे लेकिन शादी के दिन मोनिका पाठक ने दुलहन का मेकप खुद करने की वज़ाए ट्रेनी लड़की से करवाया जिससे दुलहन का मेकप बिगड़ गया और शादी में उसे शर्मिन्दा होना पड़ा जब दुलहन के परिजनों ने मोनिका पाठक से शिकायत की तो उन्होंने दुलहन के परिजनों को जाती सुचक शब्दों से अपमानित भी किया जिसके बाद परिवार ने थाने पहुचकर शिकायत दर्च करवाई पिडित परिवार का कहना है कि मौनिका पाठक ने वादे के मुपताविक अपना काम नहीं किया और फिर बचसुलू की की गई बहरहाल पुलिस मामले की जाच कर रही है सर, मैने मौनिका पाठक मैडम से, जिनका मेकप इस्टूडियो है उनसे मेकप करवाने का डं किया था 3 december को सर इन और मैंने से यह बी पूछले था कि आप ही अंप ही मेऊकप करोंगी आपने किसी आर्टेषी करबाऊंगी यह उन्हें में में भूला नहीं मेकप करूंगी मेरा पैसन को काल करने भी कोई रिस्पांस नहीं मिला तो मैंने जब मैसेज देखा तो मैं और डर गई कि मैडम तो है नहीं अब लड़की का make-up कोन करेगा तो लड़की को अथे अर्मान होते हैं दुलन की मैंने जब इनसे इन्होंने बोला च्छे बज़े तक पहुंच जाएंगे तो फिर लड़की को हम पारलर लेकर आए इन्होंने अपनी नौशिक है लड़की जो भी ती उससे बोल दिया मेकप करवाने के लिए उसने मेकप करें इनका वेट करते रहे वेट करते रहे कि यह आएंगी इनका बिल्कुल नैचुरल मेकप चाहिए अगर इनको नहीं करना था यह पहली भी बता सकते नहीं कोई इन्फॉर्मेशन ने दी कुछ नहीं दिया और फिर उसके बाद जब मेकप हो गया हमारा इन्होंने पैसे के लिए मैंने मानिका मैडम से बात करी उनको देंगे तो उसके ब लेकर नहीं ने अपध्यता पूर्ण बात कि तुम नाओ ओपो आपको देना आपको काम आपको देना चाहिए उसके बाद अबढ़ता पूर्ण तरीके से बात कराने आज हम यहां पर सिकायेद दर्जिकराने आया है कि मेडम कुरी जो हमारे सब्सक्राइब को बाते की हैं इसके हैं सर मेक अप मेरी बेहन की बेटी का हुआ है और मेक अप इनके पास मैं ही आई ती डन करवाने के लिए तीन दिसंबर की साधी कब वो करा मैंने अक्टूवर में इनको डाउन पेइमेंट पांसो का एडवांस पेइमेंट कर दी इनको साड़े तीन हजार की बात हुए थी मेरा नाम बदनना से हैं में जोन दी हमारे शेयन समाच के द्वारा आज एक ग्यापान के माध्यम से सिकायत प्रसुद की गई है उसमें बताए गया है कि राधी का शेयन जिसका विभा होने वारा था और दुलहन का सरंगार मोनीका पाठक ब्यूटी शेयन इन से करवाना तह हुआ था जबलपुर से आशिश बातरे की रिपोर्ट